नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे इस YouTube channel में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम भौतिक विज्ञान जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है उसके टॉप हंड्रेड क्वेश्चन लेकर आ गया हूं। सारे के सारे क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है और आपके आने वाले Group D exam के लिए महत्वपूर्ण है दोस्तों। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें दोस्तों, और वीडियो पसंद आए तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। चैनल पर हमारे नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। दोस्तों इस चैनल के माध्यम से आपको आने वाले RRC group D exam के लिए GK, GS, current affairs, reasoning, physics, biology, chemistry, math और जीके करंट और साइंस मिक्स के डेली के डेली वीडियो आपको चैनल के माध्यम से मिल रहे हैं, जो कि आपके आने वाले Group D exam के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो है। इसके अलावा दोस्तों एक और हमारा चैनल है ओम जायसवाल, आप इसे भी जरूर से जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस चैनल के माध्यम से आपको science topic wise, GK topic wise, math topic wise और जितने भी टॉपिक वाइज वीडियो हैं दोस्तों सारा का सारा ओम जायसवाल चैनल से मिलेगा, तो आप इसे सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो चलिए दोस्तों आज की मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉप हंड्रेड वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इसमें मैं आपको पाँच सेकेंड का समय दूंगा, आप अपने आंसर कमेंट बॉक्स में बताते चलिएगा, जिससे आपकी पता चलेगा कि आपकी तैयारी कितनी हुई है। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आप लोग एक बार लाइक जरूर कर दीजिएगा और शेयर कर दीजिएगा, जिससे कि और लोगों को भी इसका हेल्प मिल सके। तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो को स्टार्ट करें। पहला क्वेश्चन देखते हैं, जहाज़ों में क्या मापने के लिए इको लोकेशन का उपयोग किया जाता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, आपको बताना है जो जहाज होते हैं उसको मापने के लिए इको लोकेशन का उपयोग किया जाता है। इसका जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, यानी पानी की गहराई। आपको बता दें दोस्तों कि जहाज़ों में इको लोकेशन द्वारा पानी की गहराई मापी जाती है और यह कार्य जहाज़ों में लगे सोनार उपकरण द्वारा किया जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, ध्वनि का एक रूप है जो सुनने की अनुभूति पैदा करती है। इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए, यानी यांत्रिक ऊर्जा। आपको बता दें दोस्तों कि ध्वनि एक प्रकार की यांत्रिक ऊर्जा होती है, क्योंकि ध्वनि संचरण के लिए माध्यम के कणों में दोलन या कंपन होना अनिवार्य है। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, निम्नलिखित में से किस यंत्र में यांत्रिक ऊर्जा विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित होती है? मोस्ट इंपॉर्टेंट ये भी क्वेश्चन है। राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी, यानी इनमें से कोई नहीं। आपको बता दें दोस्तों कि ट्रांसफार्मर में विद्युत ऊर्जा होती है और मोटर वैद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में परिवर्तित करती है तथा विद्युत मापी द्वारा विद्युत ऊर्जा का मापन किया जाता है। डायनेमो यांत्रिक ऊर्जा को वैद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करता है।
आपकी सफलता की गारंटी हमारी, एसएससी में सिलेक्शन की गारंटी भी हमारी और सफलता ना मिलने पर रिफंड की गारंटी भी अब हमारी। जी हाँ, BYJUS Exam Prep आपको दे रहा है एसएससी एग्जाम में सफलता की गारंटी। तो देर ना करें, आज ही हमारे ऑनलाइन क्लासरूम प्रोग्राम में एनरोल करें और एसएससी एग्जाम में अपनी सफलता की गारंटी पाएं, वरना पैसे वापस। Terms and conditions apply.
अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों, आवेशों के बीच का आकर्षण या प्रतिकर्षण बल पालन करता है। राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी यानी उपरोक्त दोनों। आपको बता दें दोस्तों कि समान प्रकार के आवेश एक दूसरे को प्रतिकर्षित करते हैं व विपरीत प्रकार के आवेश एक दूसरे को आकर्षित करते हैं और इस प्रकार दो आवेशों के बीच एक बल कार्य करता है जिसे वैद्युत बल कहते हैं। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सी युक्ति विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में परिवर्तित करती है? राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी यानी विद्युत मोटर। आपको बता दें दोस्तों कि विद्युत मोटर एक ऐसा यंत्र होता है जिसकी सहायता से विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में बदला जाता है और इसका बहुत व्यापक प्रयोग होता है, जैसे जलपंप, रेल इंजन, विद्युत पंखा, कल कारखानों की मशीनों आदि को चलाने में इसका उपयोग होता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, डायनेमो परिवर्तित करता है। इसका जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। आपको बता दें कि जो डायनेमो होता है वह यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करता है और इसके विपरीत विद्युत मोटर विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में परिवर्तित करता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, लाउड स्पीकर में ऊर्जा परिवर्तित होता है। राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी यानी ध्वनि से विद्युत और विद्युत से ध्वनि ऊर्जा। लाउड स्पीकर जो कि एक ऐसा यंत्र है जो माइक्रोफोन से सर्वप्रथम ध्वनि ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में एवं तत्पश्चात विद्युत ऊर्जा को ध्वनि ऊर्जा में परिवर्तित करता है। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन देखते हैं, एक फोटो विद्युत सेल खाली स्थान है में परिवर्तित करता है। राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी यानी प्रकाश ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में। बता दें कि जो एक फोटो विद्युत सेल प्रकाश ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करता है और यह युक्ति प्रकाश वैद्युत प्रभाव के सिद्धांत पर आधारित है और इन सेलों का उपयोग टेलीविज़न व प्रकाश मापी में किया जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, टेलीफोन लाइन में प्रवाहित ऊर्जा कौन सी है?
राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी यानी विद्युत ऊर्जा। आपको बता दें दोस्तों कि जो टेलीफोन लाइन में प्रवाहित ऊर्जा विद्युत ऊर्जा के रूप में होती है और टेलीफोन का सिद्धांत विद्युत चुंबकीय प्रेरण पर आधारित होता है और इसमें धातु की दो प्लेटों के बीच कार्बन के दाने रखे जाते हैं। इसमें ध्वनि ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करके प्रवाहित किया जाता है। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। विद्युत मोटर परिवर्तित करता है। राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी यानी विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में। ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। आपको बता दें कि जो ऊर्जा संरक्षण के नियम के अनुसार ऊर्जा न तो उत्पन्न की जा सकती है और न नष्ट की जा सकती है, केवल एक प्रकार की ऊर्जा को दूसरी ऊर्जा में परिवर्तित किया जा सकता है और विद्युत मोटर वह यंत्र है जिससे विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में बदला जा सकता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। दोस्तों आने वाले Group D exam के लिए हमने एक ई बुक तैयार करवाया है जो कि गणित के 500 प्लस महत्वपूर्ण प्रश्नों का एक ई बुक है ये, जिसमें कि आने वाले Group D के एग्जाम के लिए सुपर गेस क्वेश्चन है दोस्तों। इसमें जितने भी 500 प्लस महत्वपूर्ण हैं सारा के सारे ट्रिक के माध्यम से और साधारण तरीके से बताया गया है, जिससे आपको समझने में बहुत आसानी हो गई। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट ई बुक है दोस्तों, महत्वपूर्ण है आपके आने वाले Group D exam के लिए। तो आप इस ई बुक को जरूर से जरूर लीजिए, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। इसके अलावा एक और हमारा ई बुक है दोस्तों 70 प्लस महत्वपूर्ण टॉपिक का, ऑल इन वन टॉपिक है दोस्तों। कोई भी ऐसा टॉपिक नहीं होगा जो इस ई बुक से बाहर चला जाए। ये भी आपके आने वाले Group D exam के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण दोस्तों, तो आप इस ई बुक को जरूर से जरूर लीजिए, ये आपके एग्जाम में बहुत हेल्प करेगा। इसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जहां से आप उसे आसानी से ले सकते हैं। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों, परिशोधन का प्रयोग किस परिवर्तन के लिए किया जाता है? चार ऑप्शन है, बताना है। इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी यानी एसी को डीसी में। आपको बता दें दोस्तों जो परिशोधन का प्रयोग होता है वो एसी को डीसी में परिवर्तन के लिए किया जाता है और विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में परिवर्तन मोटर द्वारा होता है। अगला क्वेश्चन दोस्तों, दोस्तों बिजली की मशीनों में परत की हुई कोर का प्रयोग किया जाता है। राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए यानी एसी धारा क्षति को कम करने के लिए, यानी बिजली की मशीनों में परत की हुई कोर का प्रयोग एसी धारा को कम करने के लिए किया जाता है, क्षति को। अगला क्वेश्चन देखते हैं, डीसी जनरेटर में ब्रश को हमेशा रखा जाता है।
राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए यानी मैग्नेटिक न्यूट्रल अक्ष के साथ। आपको बता दें जो डीसी जनरेटर में ब्रश को हमेशा मैग्नेटिक न्यूट्रल अक्ष के साथ रखा जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, डीसी जनरेटर का क्रांतिक प्रतिरोध आरसी होता है। राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी यानी यह वोल्टेज के उतार चढ़ाव से मुक्त होती है। आपको बता दें कि डीसी जनरेटर का क्रांतिक प्रतिरोध आरसी गति के समानुपाती होता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा अवयव किसी इलेक्ट्रॉनिक परिपथ में डीसी को ब्लॉक करने के लिए उपयोग में लिया जाता है? राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी बी यानी धारिता। आपको बता दें दोस्तों कि कैपेसिटेंस इलेक्ट्रॉनिक परिपथ यानी डीसी को रोकने के लिए उपयोग होता है और डीसी वोल्टेज के लिए आवृत्ति शून्य है, इसलिए कैपेसिटिव रिएक्टेंस अनंत होता है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों, किसी एयर कंडीशनिंग प्लांट की क्षमता को व्यक्त किया जाता है। राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी यानी सीओपी में। बता दें कि जो एयर कंडीशनिंग प्लांट की क्षमता को सीओपी यानी कोइफिशिएंट ऑफ परफॉर्मेंस में व्यक्त किया जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, रोशनी के लिए प्रयुक्त साधारण ट्यूबलाइट में होता है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी दो फिलामेंट फ्लोरोसेंट पदार्थ व पारावास। आपको बता दें कि रोशनी के लिए प्रयुक्त साधारण ट्यूबलाइट में दो फिलामेंट फ्लोरोसेंट पदार्थ व पारावाष्प होता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, रासायनिक ऊर्जा का विद्युत ऊर्जा में परिवर्तन होता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी यानी बैटरी में। आपको बता दें दोस्तों कि जो बैटरी होती है वो रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करती है और डायनेमो यांत्रिक ऊर्जा को वैद्युत ऊर्जा में तथा हीटर विद्युत ऊर्जा को उष्मा में बदलते हैं। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों, विद्युत उपकरणों को क्यों भूसंकर्पित किया जाता है?
राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी यानी आघात से बचाव के लिए। आपको बता दें कि इलेक्ट्रिक प्रेस, पंखा, फ्रिज जैसे उपकरणों में जिनमें धात्विक ढांचा होता है, सुरक्षा की दृष्टि से भूसंकल्पित तार का प्रयोग किया जाता है और यह तार अल्प प्रतिरोध परिपथ उपलब्ध कराकर सुरक्षा प्रदान करता है। इसलिए जब धात्विक ढांचे में कोई धारा प्रवाहित होती है तो यह उसे पृथ्वी के विभव पर कर देता है। परिणाम स्वरूप प्रयोक्ता को तीव्र विद्युत आघात से क्षति की संभावना समाप्त हो जाती है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, स्थिर तापमान पर कंडक्टर में वहनशील तरंग दोनों छोरों के बीच के महत्वपूर्ण अंतर के अनुपात में है, इसको क्या कहा जाता है? राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी यानी ओम का नियम। आपको बता दें कि वहनशील तरंग विद्युत धारा होती है और चालक के छोरों के बीच का महत्वपूर्ण अंतर अर्थात विभवांतर होता है और धारा एवं विभव में ताप आदि भौतिक अवस्थाओं के स्थिर रहने पर सीधा संबंध होता है, इसे ओम का नियम कहते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, डायोड वह प्रयुक्ति है जो धारा को, राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए यानी एक दिशा में प्रवाहित होने देती है। आपको बता दें कि डायोड वाल्व में धारा केवल एक दिशा में बह सकती है, इसी कारण इसे वाल्व कहते हैं। चूँकि इसमें दो इलेक्ट्रोड होते हैं अतः इसे डायोड कहते हैं। वर्ष 1904 में इंग्लैंड के वैज्ञानिक फ्लेमिंग ने तापायनिक उत्सर्जन पर एक ऐसी युक्ति का आविष्कार किया जिसके द्वारा उच्च निर्वात में वैद्युत धारा प्रवाहित की जाती है, जिसे डायोड वाल्व कहते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, निम्न यंत्र से विद्युत धारा का मापन करते हैं। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी ए मीटर। आपको बता दें कि ए मीटर से विद्युत धारा का मापन करते हैं और विद्युत धारा की इकाई एम्पियर है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, ट्रायोड का प्रयोग होता है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी यानी उपरोक्त सभी में। आपको बता दें कि ट्रायोड एक प्रकार की युक्ति है जिसे एम्पलीफायर के रूप में प्रयोग किया जाता है और इसमें एक निर्वात कांच की ट्यूब होती है और तथा तीन इलेक्ट्रोड होते हैं। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों, किसी संधारित्र को विद्युत परिपथ में किस लिए प्रयोग में लाया जाता है?
राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, यानी आपको बता दें कि संधारित्र चालक के आकार में परिवर्तन के बिना ही उस पर पर्याप्त विद्युत आवेश संचित करने की युक्ति होती है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, बोल्ट की चूड़ी के किस भाग को क्रेस्ट कहते हैं? राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी, यानी सबसे ऊपर। आपको बता दें कि बोल्ट की चूड़ी के सबसे ऊपर के भाग को क्रेस्ट कहते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से समय का मात्रक नहीं है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, यानी प्रकाश वर्ष। आपको बता दें कि अधिवर्ष उसे कहते हैं जब फरवरी 29 दिन की होती है, चंद्रमाह चंद्रमा द्वारा एक चक्कर पूरा करने में लगा समय होता है। अर्थात अधिवर्ष तथा चंद्रमाह दोनों समय की माप बताते हैं, जबकि प्रकाश वर्ष प्रकाश द्वारा एक वर्ष में चली गई दूरी को कहते हैं। अर्थात प्रकाश वर्ष समय का नहीं वरन दूरी का मात्रक है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों, किसी डायोड का फॉरवर्ड प्रतिरोध होता है। राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, यानी बहुत कम। आपको बता दें किसी डायोड का फॉरवर्ड प्रतिरोध बहुत कम होता है और डायोड द्वारा उच्च निर्वाह में विद्युत धारा प्रवाहित की जाती है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों, प्रतिदीप्ति प्रकाश नलिका के वैद्युत परिपथ के साथ श्रेणी क्रम में संयोजित करने का उद्देश्य है। राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी, यानी पावर फैक्टर को कम करना। आपको बता दें कि चोक लगाने का उद्देश्य पावर फैक्टर को कम करना होता है, इससे विद्युत ऊर्जा का ह्रास कम होता है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, पोजी विद्युत प्रभाव किसके द्वारा विद्युत उत्पादन है? राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी, यानी दाब प्रेशर। आपको बता दें दोस्तों कि पोजी विद्युत प्रभाव में विद्युत उत्पादन दाब द्वारा होता है और वस्तुतः क्वार्ट्ज आदि कुछ पदार्थों के विपरीत सिरों पर उच्च दाब डालते हैं तो उन सिरों के बीच में विभवांतर की उपस्थिति होती है जिसे विद्युत उत्पादन होता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, इलेक्ट्रॉन वोल्ट मात्रक है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये।
राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी यानी ऊर्जा का। आपको बता दें कि जो इलेक्ट्रॉन वोल्ट होता है वो ऊर्जा का मात्रक होता है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों, बिजली घर में सप्लाई की जाने वाली वोल्टेज को स्थिर करने के लिए प्रयोग में लाई जाती है। इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी यानी ट्रांसफार्मर। आपको बता दें कि बिजली घर से सप्लाई की जाने वाली वोल्टेज को स्थिर करने के लिए ट्रांसफार्मर का प्रयोग किया जाता है, क्योंकि इसका मुख्य उपयोग वोल्टेज को बढ़ाने के लिए विद्युत ऊर्जा की अधिक दूरी तक सप्लाई के लिए किया जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से किसके अंदर धारा प्रवाहित होती है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी ग्रेफाइट। आपको बता दें दोस्तों कि पीवीसी यानी कृत्रिम रबर, रबर एवं कांच आदि प्रतिरोध होते हैं, यानी ये तीनों प्रतिरोध होते हैं और ग्रेफाइट जो कि एक चालक है इससे होकर विद्युत धारा प्रवाहित होती है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों, विद्युत परिपथ में सेफ्टी फ्यूज की उपयोगिता निर्भर करती है फ्यूज के न्यून। इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी यानी गलन बिंदु पर। आपको बता दें कि जो विद्युत परिपथ में सेफ्टी फ्यूज की उपयोगिता फ्यूज के न्यून गलन बिंदु पर निर्भर करती है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, एक विद्युत परिपथ में एक फ्यूज तार का प्रयोग क्यों किया जाता है? Most important. इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी यानी सर्किट में प्रवाहित होने वाली अधिक विद्युत को रोकने के लिए। अगला क्वेश्चन देखते हैं, एक फ्यूज तार का उपयोग किसके लिए होता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट ये भी क्वेश्चन है दोस्तों। राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी यानी आपको बता दें कि जो एक फ्यूज का तार अत्यधिक धारा प्रवाह के लिए विद्युत परिपथ को तोड़ने का कार्य करता है और फ्यूज तार का जो गलनांक कम होता है तथा उसे परिपथ के साथ श्रेणी क्रम में जोड़ा जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, फ्यूज का तार बना होता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट, मैक्सिमम बार रिपीट भी हुआ है क्वेश्चन। आपको बताएं जो फ्यूज का तार होता है उस किसका बना होता है, तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा यानी सीसा और टीन का। फ्यूज का जो तार होता है सामान्यतः सीसा और टीन की मिश्र धातु से बना होता है और इसका गलनांक कम होता है, जिससे अधिक धारा प्रवाह की स्थिति में यह गलकर विद्युत विच्छेदन कर देता है और इस प्रकार यह उपकरणों को जलने से बचाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, रेक्टिफायर का प्रयोग किया जाता है।
राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी यानी एसी को डीसी में बदलने के लिए। आपको बता दें रेक्टिफायर यानी डिस्टधारी वह युक्ति है जो एसी को डीसी में परिवर्तित कर देती है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, ट्रांजिस्टर मुख्यतः है। राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी यानी धारा से चलने वाला साधन। आपको बता दें दोस्तों कि ट्रांजिस्टर मुख्यतः धारा से चलने वाला उपकरण है और ट्रांजिस्टर का उपयोग प्रवर्धक, दोलित्र एवं माडुलक आदि के रूप में होता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, किसी ट्रांजिस्टर का आधार होता है। राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी यानी लाइटली डोप्ड। आपको बता दें कि जो ट्रांजिस्टर का आधार यानी बेस होता है वो लाइटली डोप्ड होता है और ट्रांजिस्टर दो प्रकार के होते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, जो तत्व बिजली के प्रवाह में मदद नहीं करता वह है। राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए यानी सल्फर। आपको बता दें दोस्तों कि एल्यूमिनियम हो गया, मैग्नीशियम हो गया और पोटेशियम हो गया, ये विद्युत के सुचालक होते हैं। जबकि अगर सल्फर की बात करें दोस्तों तो ये विद्युत का कुचालक होता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, <clears throat> निम्नलिखित में उच्चतम विद्युत चालकता वाला तत्व है। इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए यानी सिल्वर, चांदी। आपको बता दें कि जो सिल्वर यानी चांदी होती है वो उच्चतम विद्युत चालकता वाला तत्व है। इसके बाद कॉपर यानी तांबा का स्थान आता है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों, निम्न में से कौन एक अर्धचालक है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी सिलिकॉन। आपको बता दें दोस्तों कि अर्धचालकों के अंतर्गत आवर्त सारणी के चतुर्थ वर्ग के तत्व आते हैं, जिसमें कार्बन, सिलिकॉन, जर्मेनियम, सिलिका आदि आते हैं। और अर्धचालक के रूप में सर्वप्रथम जर्मेनियम का इस्तेमाल किया गया था, परंतु आज सिलिकॉन का प्रयोग सर्वाधिक मात्रा में किया जा रहा है। अगला क्वेश्चन देख लें दोस्तों, जब किसी धातु को गर्म किया जाता है तो इसका प्रतिरोध। राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी यानी बढ़ जाता है। आपको बता दें कि धातु को गर्म करने पर उसका प्रतिरोध बढ़ जाता है, क्योंकि इलेक्ट्रॉनों की गति पर प्रतिरोध निर्भर करता है और जितनी अधिक तेजी से इलेक्ट्रॉन गति करेंगे धातु की प्रतिरोधकता उतनी ही अधिक होगी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, किसी लचीले केबल के लिए सबसे उपयुक्त विद्युत रोधी है।
राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी यानी पॉलीविनाइल क्लोराइड। आपको बता दें कि किसी लचीले केबल के लिए सबसे उपयुक्त विद्युत रोधी पॉलीविनाइल क्लोराइड होता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, निम्न में कौन विद्युत रोधी नहीं है? Most important and maximum repeated ये क्वेश्चन है कि इनमें से कौन विद्युत रोधी नहीं है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी चारकोल। आपको बता दें कि जिन पदार्थों से होकर विद्युत धारा प्रवाहित नहीं होती है उन्हें विद्युत रोधी कहते हैं, जैसे लाख, सीसा, एबोनाइट, काष्ठ, रबर, अभ्रक, सल्फर, शुष्क हवा, सिल्क आदि। और चारकोल विद्युत का चालक है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों, विद्युत मात्रा की इकाई है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी एम्पियर। आपको बता दें कि विद्युत मात्रा या विद्युत धारा की इकाई एसआई पद्धति में एम्पियर होती है और ओम विद्युत प्रतिरोध का मात्रक होता है। और दोस्तों वोल्ट की बात करें तो विद्युत विभव का मात्रक तथा कूलाम विद्युत आवेश का मात्रक होता है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों, मेगर मापने का एक उदाहरण है। राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी यानी इंसुलेशन प्रतिरोध। आपको बता दें जो मेगर की सहायता से इंसुलेशन प्रतिरोध को मापा जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, वह आपूर्ति जो कंडीशनर से होकर नहीं गुजर सकती है वह है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी डीसी आपूर्ति। डीसी आपूर्ति कंडीशनर से होकर नहीं गुजर सकती है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, अमीटर का, <coughs> का प्रतिरोध शंट के प्रतिरोध की अपेक्षा। राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी यानी कम होता है। जो अमीटर का प्रतिरोध होता है वो शंट के प्रतिरोध की अपेक्षा कम होता है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, पचासवां क्वेश्चन है, विद्युत बल्ब में तंतु किसका बना होता है? Most most very very important ये क्वेश्चन है और मैक्सिमम बार एग्जाम में रिपीट होता है। जो विद्युत बल्ब में तंतु होता है वो किसका बना होता है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी टंगस्टन का। बता दें कि विद्युत बल्ब में तंतु यानी फिलामेंट टंगस्टन धातु का होता है क्योंकि इसका गलनांक अत्यधिक होता है और तंतु में धाता धारा प्रवाहित होने पर उसका जो ताप होता है वो 1500 डिग्री सेल्सियस से 2500 डिग्री सेल्सियस तक हो जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, टंगस्टन का गलनांक बिंदु लगभग है। अभी मैं, मैंने बताया इसका।
राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी यानी 3000 डिग्री सेंटीग्रेड। आपको बताया मैंने कि जो टंगस्टन का गलनांक बिंदु होता है वो 3000 डिग्री सेंटीग्रेड होता है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, निम्नलिखित में से कौन सी धातु रोशनी के बल्बों में फिलामेंट के रूप में प्रयोग होता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट ये भी क्वेश्चन है। राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी यानी टंगस्टन। आपको नहीं बताया कि बल्बों में रोशनी के लिए टंगस्टन के तंतु का प्रयोग किया जाता है और यह तंतु निर्वात में ऊर्ध्वपातन की क्रिया का प्रदर्शन करता है, इसलिए बल्ब कमज़ोर हो जाते हैं। अत्यधिक बल्ब में नाइट्रोजन आर्गन गैस का प्रयोग करते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, सामान्यतः नाइक्रोम का उपयोग होता है। राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी यानी उष्मक की कुंडली में। आपको बता दें कि नाइक्रोम का गलनांक अधिक होने के कारण उष्मक यानी हीटर की कुंडली में प्रयोग किया जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, किस कारणवश विद्युत बल्ब के फटने पर हल्का धमाका होता है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी विद्युत बल्ब के फूटने पर उसके निर्वात की पूर्ति के लिए वायु तीव्र गति से प्रवेश करती है, जिससे हल्का धमाका होता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, बल्ब फूटने पर तेज आवाज होती है क्योंकि? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी बल्ब के अंदर निर्वात होता है, जिस कारण बल्ब टूटने पर बाहर की वायु तेजी से अंदर प्रवेश करती है, जिससे आवाज़ होती है। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, एक विद्युत लैंप का फिलामेंट श्वेत तप्त हो जाता है, परंतु फिलामेंट को थामे रखने वाली तार का अगला सिरा मात्र थोड़ा सा गर्म होता है, क्यों? राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी। आपको बता दें कि जो फिलामेंट का तार होता है वो टंगस्टन धातु का बना होता है, जिसका प्रतिरोध काफ़ी ज़्यादा है और पतला होने के कारण इसका प्रतिरोध और बढ़ जाता है, जिससे विद्युत धारा को ज़्यादा प्रतिरोध का सामना करना पड़ता है। फलस्वरूप तार गर्म होकर प्रकाश उत्सर्जित करने लगता है और फिलामेंट को थामे रखने वाले तार का प्रतिरोध अपेक्षाकृत कम होता है और मोटा तार होने के कारण प्रतिरोध और कम हो जाता है, अतः इसमें प्रवाहित अधिकांश धारा का आसानी से संचरण हो जाता है और यह तार मात्र थोड़ा सा गर्म होता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित वैज्ञानिक के द्वारा तड़ित चालक का आविष्कार किया गया था। Most important.
राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी यानी बेंजामिन फ्रैंकलिन। बता दें कि तड़ित चालक का आविष्कार बेंजामिन फ्रैंकलिन ने सत्रह सौ बावन में किया था और ग्राहम बेल ने टेलीफोन का आविष्कार किया था और लॉर्ड लिस्टन ने एंटीसेप्टिक सर्जरी का तथा आइंस्टाइन ने सापेक्षता का सिद्धांत दिया था। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, स्टोरेज बैटरी में किस तत्व का उपयोग होता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट, मैक्सिमम बार रिपीटेड ये क्वेश्चन है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी सीसा का, लेड का। बता दें कि स्टोरेज बैटरी दो प्रकार की होती है, कौन कौन सी? तो लेड स्टोरेज और अल्कलाइन स्टोरेज। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों, स्टोरेज बैटरी में इस्तेमाल की जाने वाली धातु होती है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी जस्ता। आपको बता दें कि जो स्टोरेज बैटरी में जिंक धातु का इस्तेमाल किया जाता है और शुष्क सेल में जिंक का उपयोग एनोड बनाने में किया जाता है एवं कार्बन के कैथोड बनाए जाते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, घरों में लगे बिजली के मीटर विद्युत के व्यय को रिकॉर्ड करता है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी किलोवाट यूनिटों में। बता दें कि घरों में लगे बिजली के मीटर विद्युत के व्यय को किलोवाट और यूनिट हावर्स यूनिटों में रिकॉर्ड करते हैं। ये मीटर व्यय ऊर्जा को किलोवाट घंटा में मापते हैं और एक किलोवाट ऊर्जा की वह मात्रा है जो 1000 वाट की सामर्थ्य वाले उपकरणों में एक घंटे में व्यय होती है। इसका मान कितना होता है? तो 3600 जूल होता है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों, डाइपोल टेलीविजन एंटीना के टर्मिनल इंपिडेंस को रखा जाता है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी 75 ओम। आपको बताएं जो डाइपोल टेलीविजन एंटीना के टर्मिनल इंपिडेंस को 75 ओम प्रतिरोध पर रखा जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, एक धातु के तार में विद्युत का प्रवाह होता है। राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए यानी इलेक्ट्रॉन के कारण, यानी धातु के तार में विद्युत का प्रवाह इलेक्ट्रॉनों के कारण होता है और धातु में मुक्त इलेक्ट्रॉन होते हैं जो विद्युत के चालन में सहायता करते हैं और इलेक्ट्रॉन की गति के विपरीत दिशा में धारा का प्रवाह होता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, शुष्क सेल में किस तरह की ऊर्जा निहित होती है?
इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी रासायनिक। आपको बता दें कि शुष्क सेल में रासायनिक ऊर्जा भंडारित होती है और प्रयोग के समय यह विद्युत ऊर्जा में बदल जाती है। शुष्क सेल का लगातार प्रयोग करने पर धारा का प्रवाह नहीं हो पाता, अतः परिपथ में शुष्क सेल का प्रयोग रुक रुक कर करना चाहिए। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों, कास्टिंग प्रक्रिया में आंतरिक दोष ढूंढ निकालने जा सकते हैं। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी अल्ट्रासोनिक परीक्षण द्वारा। बता दें कि कास्टिंग ढालने की प्रक्रिया में आंतरिक दोष अल्ट्रासोनिक परीक्षण द्वारा ढूंढ निकाले जा सकते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नांकित में से कौन सा परिवर्तन रासायनिक नहीं है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी पानी का भाप में बदलना। आपको बता दें कि भौतिक परिवर्तन के बाद पदार्थ पूर्व अवस्था में लौट सकता है, किंतु रासायनिक परिवर्तन होने पर नहीं। पानी का भाप में बदलना भौतिक परिवर्तन है और शेष सभी जो हैं और रासायनिक परिवर्तन है। लोहे में जंग लगना, दूध से दही बनना और कोयले का जलना, ये सब रासायनिक परिवर्तन हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, धारा को मापने का मापक विदित है। इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी यानी एम्मा मापी। आपको बता दें कि धारा को एम्मापी यानी धारा मापी द्वारा मापा जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, शुष्क सेल में कार्बन की छड़ कार्य करती है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कैथोड का। बता दें कि शुष्क सेल में जिंक धातु का बाह्य मात्र पात्र होता है जो एनोड के रूप में कार्य करता है और कार्बन की छड़ कैथोड का कार्य करती है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, बैटरी के धनात्मक ध्रुव से जोड़े गए इलेक्ट्रोड को क्या कहते हैं? राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी यानी एनोड। आपको बता दें कि विद्युत सेल में धातु की दो छड़ें होती हैं, इन पर विपरीत आवेश होता है और धनावेशित छड़ को धनोद तथा ऋणावेशित छड़ को ऋणोद कहते हैं। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों, प्रत्यावर्ती प्रमात्रा के धनात्मक व ऋणात्मक मानों के संपूर्ण सेट को कहते हैं।
राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी साइकिल यानी चक्र। बता दें कि प्रत्यावर्ती प्रमात्रा के धनात्मक व ऋणात्मक मानों के संपूर्ण सेट को चक्र यानी साइकिल कहते हैं और प्रत्यावर्ती धारा एक चक्र पूरा करने में जो समय लेती है उसे धारा का आवर्तकाल कहते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, इनमें से कौन भिन्न है? राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी यानी कैलोरी। आपको बता दें दोस्तों कि प्रतिरोध, धारिता और अवरोध भौतिक राशियां हैं, यानी ये जो तीनों हैं ये भौतिक राशियां हैं। इसके अलावा कैलोरी जो है वो ऊष्मा की इकाई है और इन तीनों से अलग है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, जब किसी उदासीन धातु के गोले को धनात्मक रूप से आवेशित कांच की छड़ के संपर्क से आवेशित किया जाए तो यह गोला। राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए यानी इलेक्ट्रॉन गवाएगा। आपको बता दें कि जब किसी उदासीन धातु के गोले को धनात्मक रूप से आवेशित कांच की छड़ से स्पर्श कराया जाता है तो प्रेरण के सिद्धांत से वह इलेक्ट्रॉन कांच को देगा और धनात्मक रूप से आवेशित हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, यदि विद्युत आवेशित दो वस्तुओं को एक तारा से जोड़ा जाए तो विद्युत करंट प्रवाहित नहीं होगा यदि। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी दोनों का विभव समान हो। आपको बता दें कि दो विद्युत आवेशित वस्तुओं के बीच करंट तभी प्रवाहित होती है जब उसके बीच विभवांतर हो, अर्थात विद्युत का प्रवाह अधिक विभव वाली वस्तु से कम विभव वाली वस्तु की ओर होता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, वाट को प्रकट कर सकते हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट। राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी यानी जूल प्रति सेकंड में। बता दें कि वाट शक्ति का मात्रक है और कार्य करने की क्षमता शक्ति कहलाती है और इसका मात्रक जूल प्रति सेकंड भी होता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, इलेक्ट्रॉन वोल्ट किसकी एक इकाई है? राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए यानी ऊर्जा की। आपको बता दें इलेक्ट्रॉन वोल्ट ऊर्जा का मात्रक है और एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट वह ऊर्जा है जो किसी इलेक्ट्रॉन को एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक ले जाने में व्यय होता है, जबकि उन बिंदुओं के बीच एक वोल्ट विभवांतर होता है। अगर हम बात करें दोस्तों एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट बराबर कितना होता है तो एक दशमलव छः गुणे दस के घाते माइनस उन्नीस जूल होता है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, करंट ले जाने वाले दो समानांतर तारों के बीच का बल किसकी परिभाषा के लिए प्रयुक्त होता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट। राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी यानी एम्पियर। बता दें कि एम्पियर वैद्युत धारा का वह धारा है जो कि निर्वात में एक मीटर की दूरी पर स्थित दो सीधे अनंत लंबाई के समांतर तारों में प्रवाहित होने पर प्रत्येक तार की प्रति मीटर लंबाई पर तारों के बीच दो गुणे दस के पावर माइनस सात न्यूटन का बल उत्पन्न करती है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, एक फैराडे बराबर होता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट ये भी है। राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए यानी एक कूलाम एक वोल्ट। आपको बता दें कि किसी इलेक्ट्रोड से विद्युत धारा या विद्युत के प्रवाहित होने को एक फैराडे कहते हैं। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों, बड़े बड़े भवनों में विद्युत चालक लगाए जाते हैं। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी बड़े बड़े भवनों को तड़ित से सुरक्षा के लिए तांबे की मोटी पट्टी लगा देते हैं। इसके ऊपरी सिरे पर कई नुकीले सिरे बने होते हैं। जब आवेशित बादल भवन के ऊपर से गुजरते हैं तो उनका आवेश तड़ित चालक के द्वारा ग्रहण कर लिया जाता है और बिना कोई हानि पहुंचाए यह आवेश जमीन में चला जाता है और इस प्रकार भवनों की सुरक्षा हो जाती है और इस नुकीले सिरे को भवनों के सबसे ऊपर लगा दिया जाता है तथा इसका संपर्क जमीन से कर दिया जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, विद्युत ऊर्जा मापने के यंत्र को कहते हैं। राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी यानी किलोवाट घंटा। बता दें कि विद्युत ऊर्जा को मापने के यंत्र को किलोवाट घंटा मीटर कहते हैं और विद्युत ऊर्जा का मात्रक किलोवाट घंटा है और इसे बोर्ड ऑफ ट्रेड यूनिट या यूनिट भी कहते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, जर्मेनियम क्रिस्टल को फास्फोरस तथा एंटीमनी की सामान्य संख्या में मिलाया जाता है जो है। राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी यानी एन प्रकार का एक अर्धचालक। आपको बता दें कि जब कोई पंच संयोजक अपद्रव्य जैसे फास्फोरस एवं एंटीमनी जर्मेनियम क्रिस्टल में मिला दिया जाता है तो उसकी चालकता बढ़ जाती है और इस प्रकार के अपद्रव्य मिले अशुद्ध अर्धचालकों में आवेशवाहक ऋणात्मक कण ही होते हैं। अतः इस प्रकार के अशुद्ध अर्धचालक को एन प्रकार का अर्धचालक कहते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, एक अतिचालक दिखाता है।
राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी यानी पैरामैग्नेटिज्म। आपको बता दें कि अतिचालक यानी सुपर कंडक्टर्स पैरामैग्नेटिज्म दिखाता है और पैरामैग्नेटिज्म पदार्थों के प्रत्येक परमाणु में अधिक इलेक्ट्रॉनों के कारण एक स्थायी चुंबकीय आघूर्ण होता है। इसका प्रत्येक परमाणु एक छोटे दंड चुंबक की भांति व्यवहार करता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, किसी चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता किसके द्वारा अनुभवित बल द्वारा परिभाषित की जाती है? राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी यानी यूनिट धनात्मक चार्ज। आपको बता दें दोस्तों, अगला क्वेश्चन हो जाएगा दोस्तों, देख लेते हैं। तो अगला जो क्वेश्चन है दोस्तों, विद्युत दर्शी का कार्य है। राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए यानी विद्युत आवेश की उपस्थिति की पहचान करना। आपको बता दें विद्युत दर्शी की सहायता से विद्युत आवेश की उपस्थिति की पहचान की जाती है और इसकी सहायता से किसी चालक पर उपस्थित आवेशों की प्रकृति की भी जानकारी होती है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, विद्युत प्रतिरोध मापा जाता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी यानी ओम में। आपको बता दें कि प्रतिरोध, विद्युत प्रतिरोध को ओम में मापा जाता है और यदि किसी चालक के सिरों के बीच एक वोल्ट का विभवांतर होने पर उसमें एक एम्पियर की धारा प्रवाहित हो तो उसका वैद्युत प्रतिरोध एक ओम होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, एक एसी जनरेटर में मुख्यतः होता है। राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी यानी उपर्युक्त सभी। आपको बता दें कि एसी जनित्र में मुख्यतया आर्मेचर, क्षेत्रीय चुंबकत्व, स्लिप रिंग और बुशेस होते हैं और आर्मेचर को पेट्रोल इंजन की सहायता से चुंबकीय क्षेत्र में तेजी से घुमाया जाता है, जिससे कुंडली में एक प्रेरित विद्युत वाहक बल उत्पन्न हो जाता है और विद्युत धारा बहने लगती है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों, विद्युत वाहक बल बराबर होता है। राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी यानी ऊर्जा प्रति यूनिट आवेश के। आपको बता दें कि एकांक आवेश को पूरे परिपथ में प्रवाहित करने में सेल द्वारा जो ऊर्जा दी जाती है उसे सेल का विद्युत वाहक बल कहते हैं। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों, भारत में प्रत्यावर्ती धारा मेंस की आवृत्ति है।
राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी यानी 50 हर्ट्ज। आपको बता दें कि भारत में प्रत्यावर्ती धारा में सभी आवृत्ति 60 हर्ट्ज के स्थान पर 50 हर्ट्ज होती है, जो कि अधिक अंतर स्पष्ट नहीं करती है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों, कनेक्ट करने पर दो आवेशित पिंडों के बीच कोई धारा प्रवाहित नहीं होती है यदि उसमें एक समान हो। राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी यानी विभव। आपको बता दें कि दो आवेशित पिंडों के बीच विद्युत धारा का प्रवाह उच्च विभव से निम्न विभव की ओर होता है और एक समान विभव होने की स्थिति में दोनों पिंडों के बीच कोई धारा प्रवाहित नहीं होती। अगला क्वेश्चन देखते हैं, चालक का विशिष्ट प्रतिरोध किस पर निर्भर है? राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी यानी बी और सी। जी आपको बता दें जो चालक का विशिष्ट प्रतिरोध होता है वो चालक की लंबाई और चालक का अनुप्रस्थ क्षेत्र पर निर्भर होता है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों, इनमें से कौन सूर्य के प्रकाश को सीधे विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित कर देता है? राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी यानी सोलर सेल। बता दें कि जो सोलर सेल होता है वो सूर्य के प्रकाश को सीधे विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, विद्युत तीव्रता का मात्रक है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी न्यूटन प्रति कूलम्ब। बता दें दोस्तों कि जो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता होती है वो ई बराबर एफ अपान क्यू होता है और विद्युत क्षेत्र की जो तीव्रता का मात्रक होता है वो न्यूटन प्रति कूलम्ब होता है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, निम्नलिखित पदार्थों में विद्युत के कौन चालक हैं? राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी यानी एल्यूमिनियम। आपको बता दें दोस्तों कि दिए गए विकल्पों के अनुसार एल्यूमिनियम जो है वो विद्युत का सुचालक है और चीनी मिट्टी, अभ्रक, कांच विद्युत के कुचालक हैं। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सी विद्युत का सबसे खराब चालक है? राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी यानी कार्बन। बता दें कि इन सभी विकल्पों के अनुसार सबसे खराब चालक कार्बन है और कॉपर, एल्यूमिनियम, आयरन ये सब अच्छे चालक हैं। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, किस अम्ल का उपयोग सीसा संचायक बैटरी में किया जाता है? Most important.
राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए यानी सल्फ्यूरिक अम्ल। आपको बता दें कि सीसा संचायक बैटरी आवेश का संचयन करती है और सल्फ्यूरिक अम्ल में आवेश अधिक संचय होता है, इसलिए सीसा संचायक बैटरी में सल्फ्यूरिक अम्ल का प्रयोग किया जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, किसी वस्तु में अतिचालकता तब प्रकट होती है जब। राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी यानी इसे निम्न ताप तक ठंडा किया जाता है। बता दें कि कुछ पदार्थों को काफ़ी निम्न ताप पर ठंडा करने पर उसमें अतिचालकता के गुण आ जाते हैं, अतः अतिचालकता निम्न ताप तक ठंडा करने पर ही प्रकट होती है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, विशिष्ट प्रतिरोध का एसआई मात्रक है। मोस्ट इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन है और मैक्सिमम बार रिपीट होता है क्वेश्चन ये भी, जो है विशिष्ट प्रतिरोध का एसआई मात्रक क्या है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी यानी जो विशिष्ट प्रतिरोध का मात्रक होता है वो ओम मीटर होता है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों, विद्युत आवेश का मात्रक क्या है? ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी यानी कुलाम। बता दें कि जो विद्युत आवेश का मात्रक एसआई पद्धति में कुलाम होता है और एक आवेश पर एक दशमलव छः गुणे दस के घाते माइनस उन्नीस कूलाम आवेश होता है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों, शुष्क सेल की क्षमता होती है। राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी यानी एक दशमलव पाँच वोल्ट। आपको बता दें जो शुष्क सेल जिसका उपयोग टार्च एवं ट्रांजिस्टर में किया जाता है और उसकी क्षमता एक दशमलव पाँच वोल्ट होती है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों, विद्युत अपघटन के नियम किसके द्वारा दिए गए हैं? मोस्ट इंपॉर्टेंट। राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए यानी फैराडे। आपको बता दें कि जब किसी रासायनिक विलयन में विद्युत प्रवाहित की जाती है तो वह आयनों में विघटित होना शुरू हो जाता है और इस क्रिया को विद्युत अपघटन कहते हैं। इसका नियम सर्वप्रथम फैराडे ने दिया था। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, एक दिष्ट धारा जनित्र कार्य करता है। राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी यानी एक जो दिष्ट धारा जनित्र होता है वो फैराडे के सिद्धांत पर कार्य करता है। अगला और लास्ट क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों, एक आवेशित खोखले गोले के केंद्र पर से विद्युतीय विभव होगा।
राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए यानी शून्य। आपको बता दें कि एक आवेशित खोखले गोले के अंदर विद्युत विभव सर्वत्र एक समान होता है यदि गोला समान रूप से आवेशित हो, लेकिन विद्युत क्षेत्र केंद्र पर शून्य होता है। तो ये थी दोस्तों आज की वीडियो। आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। वीडियो पसंद आएगा दोस्तों तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा, क्योंकि आपके लाइक से ही हमें मोटिवेशन मिलता है कि आपको वीडियो पसंद आ रहा है। और दोस्तों आप इसे अपने दोस्तों में ग्रुप में ज़रूर शेयर कर दीजिएगा, जिससे कि आपके आने वाले Group D exam के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो है, जिससे कि और लोगों को भी इसका हेल्प मिल सके। तो मिलते हैं दोस्तों अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।